नमस्कार साथियों, upsc master में आपका स्वागत है। इस विडियो में हम चर्चा करेंगे 1918 में हुई कांग्रेस की दूसरी फूट पर। मेरा नाम है मनोज तोषीयान और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी। मित्रों, जैसा कि हम जानते हैं, कांग्रेस की पहली फूट, जिसे surat foot के नाम से जाना जाता है, के पश्चात स्वदेशी व बहिष्कार आंदोलन की रीढ़ की हड्डी टूट गई थी और उग्रवादियों के लिए कांग्रेस के द्वार बंद कर दिए गए थे। परंतु विभाजित कांग्रेस लखनऊ अधिवेशन 1916 में, जिसकी अध्यक्षता की थी एसी मजुमदार ने, पुनः एक हो गई और यह देखा गया कि इस अधिवेशन में उदारवादियों के साथ-साथ उग्रवादियों ने भी अधिवेशन में हिस्सा लिया। साथ ही इसी दौरान मुस्लिम लीग भी अधिवेशन में शामिल हुई और कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग ने सुशासन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिसे भारतीय इतिहास में लखनऊ समझौते के नाम से जाना जाता है। ये जो दौर था होम रूल आंदोलन की प्रगति का था। यह देखने को मिला कि इस प्रगति में उदारवादी कांग्रेस से अपना वर्चस्व खोते जा रहे थे, जिसका प्रमाण भी आप देख सकते हैं कि जहां 1916 के अधिवेशन में तिलक एनी बेसेंट को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, परंतु उदारवादियों के वर्चस्व से संभव नहीं हो सका। वहीं एक साल बाद स्थिति ऐसी हो गई कि सर्वसम्मति से एनी बेसेंट को कांग्रेस का अध्यक्ष चुन लिया गया। 1918 में कांग्रेस का अधिवेशन दिल्ली में हुआ। अब समय बदल चुका था। होम रूल आंदोलन लगभग समापन की तरफ अग्रसर था। तिलक ब्रिटेन चले गए थे, जबकि एनी बेसेंट ने अगस्त घोषणा के पश्चात अपना होम रूल लीग आंदोलन वापस ले लिया था। 1918 के इस अधिवेशन का अध्यक्ष सर्वसम्मति से बाल गंगाधर तिलक को चुना गया था, परंतु ये इस दौरान ब्रिटेन थे, इसलिए इस अधिवेशन की अध्यक्षता मदन मोहन मालवीय ने की। राष्ट्रीय आंदोलन के इस दौर में जब उदार उदारवादियों को नकारा जा रहा था, तो रुष्ट उदारवादियों का एक समूह का नेतृत्व जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी कर रहे थे। इन्हीं सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 1918 में कांग्रेस से अलग होकर अखिल भारतीय उदारवादी संघ, ऑल इंडिया लिबरल एसोसिएशन की स्थापना की, जिसे कांग्रेस की दूसरी फूट के नाम से जाना जाता है। इसके संस्थापक सदस्य थे श्रीनिवास शास्त्री व तेज बहादुर सप्रू।
थोड़ा सा आप देख लीजिए सुरेंद्रनाथ बनर्जी के बारे में। इन्होंने अठारह सौ छिहत्तर में आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी, जिसे बाद में कांग्रेस में विलय कर दिया गया था। इस संगठन के विषय में ऐसा कहा जाता है कि यदि कांग्रेस की स्थापना नहीं हुई होती तो यही संगठन अखिल भारत का नेतृत्व करता। इन्होंने अठारह सौ पचानवे जो पुणे में अधिवेशन हुआ था और 1902 के अहमदाबाद अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता की। 1879 में इन्होंने जो है द बंगाली समाचार पत्र का भी संपादन किया। बंगाल विभाजन का विरोध करने वाले ये सबसे प्रमुख नेता थे और उस दौरान एक नारा भी गूंज उठा था कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी तुम संघर्ष करो, और इसी अवधि के दौरान इन्हें बंगाल का पिता भी कहा जाता है। इन, इन्हें जो है कुछ टाइटल भी मिले हुए हैं, जिनके या कहिए उपाधियां भी इन्हें कुछ प्राप्त है। जो है ब्रिटिश सरकार ने इन्हें सर की उपाधि और सरेंडर नॉट की उपाधि से सम्मानित किया था और बंगाल के बेताज राजा और राष्ट्रगुरु के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। इनकी बायोग्राफी भी है, a nation in making. Surendranath Banerjee के बारे में एक वीडियो पहले ही आ चुकी है, उसका लिंक जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। आपको स्क्रीन पर एक प्रश्न नजर आ रहा होगा, निम्नलिखित में से क्या गलत है। आपका ऑप्शन ए है सुरेंद्रनाथ बनर्जी प्रथम भारतीय सिविल सेवक थे। ऑप्शन बी ये कांग्रेस के संस्थापक सदस्य नहीं थे। ऑप्शन सी इन्होंने बंगाली पत्र का संपादन किया, या ऑप्शन डी इन्होंने दो बार कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की। आप जो है राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।